Hello everyone, welcome to IAS point. यहाँ पे हम लोग अभी वर्ल्ड बैंक के बारे में पढ़ रहे थे, ठीक है। तो इसमें हमने आधे में ही छोड़ दिया था क्योंकि टाइम ज़्यादा हो रहा था। सो यदि हम आज बात करें यहाँ पे, क्योंकि कई सारी चीज़ें जो हैं हम देख चुके हैं, यानी कि एक क्वेश्चन जो था, ठीक है, कि क्या पूरे विश्व में, मतलब पूरे विश्व में यदि लोकतांत्रिक कह सकते हैं कि हमारा पूरा विश्व जो है वो एक लोकतांत्रिक विश्व है, तो वहाँ पे क्या उसका हेड एक ही होता होगा? तो इसके बारे में हम समझ रहे थे। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है, ठीक है। इससे तो हमको ये बात समझ में आ गई कि ऐसा बिल्कुल नहीं है कि वैश्विक लोकतंत्र की यदि हम बात करते हैं तो कोई एक लीडर होगा, ठीक है। हाँ, ये है कि कुछ संगठन बनाए जाते हैं, ऑर्गेनाइजेशंस बनाए जाते हैं और उनका मतलब कई सारे देश, ठीक है, वहाँ पे क्या होते हैं, उनके सदस्य देश के रूप में रहते हैं और उनका जो भी कुछ उनकी सीमाएँ होती हैं कि ये ये काम इनके द्वारा तय किया जाएगा, ठीक है। तो वहाँ पे आ, कुछ सीमाओं यानी कि कुछ रिस्ट्रिक्शंस के साथ ही वहाँ पे क्या किया जाता है कि वो संगठन काम करते हैं और इन जो भी देश होते हैं उनको मानना पड़ता है। देन हमने वीटो पावर के बारे में भी पढ़ा था। अब यदि हम बात करें वर्ल्ड बैंक के बारे में, तो इसके बारे में हमने आ, कुछ चीज़ें यहाँ पे जान चुके थे कि क्या कैसे होता है, कितने सदस्य देश हैं, ये एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है या नहीं है, तो ये सारी बातें हम जान चुके थे। अब यदि हम बात करें इसके वोटिंग की, इसके चुनाव की, तो वो कैसे होता है, ठीक है। यहाँ पे हमने देखा था कि जो भी अभी तक विश्व बैंक के सदस्य बनाए गए हैं, जब से उसकी स्थापना हुई है तब से लेकर अब तक के जितने भी सदस्य हैं वो सभी अमेरिकन हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा गया है, अमेरिकी नागरिक ही रहा है, जिसका मनोनयन अमेरिकी वित्त मंत्री के द्वारा किया जाता है, ठीक है। देन उसके बाद यदि हम बात करें तो फैसले लेने के, के इन तरीकों की तुलना उन लोकतांत्रिक तरीकों से करें जिनकी चर्चा हम इस अध्याय में करते रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फैसले लेने की बात अब आती है कि यदि हम उन लोकतांत्रिक देशों से करते हैं तो क्या कैसे होता है। इसमें यदि यहाँ पे बताया गया कि जरा सोचिए आप उस देश के बारे में क्या कहेंगे जहाँ कुछ लोगों के लिए सरकार में वित्त मंत्री सॉरी सरकार में मंत्री का पद स्थायी रूप से बना रहे और जिन्हें पूरे संसद द्वारा लिए गए फैसले को भी रोकने का अधिकार हो। यानी कि इसमें जैसे हम अपने देश में देखते हैं कि यहाँ पे जो मंत्री का पद है, ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि एक बार किसी भी या कि कैबिनेट मंत्री हो या स्टेट मंत्री हो, तो इनमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि यदि एक बार आप मंत्री बन गए हो तो उसके बाद आप मंत्री ही रहोगे, ठीक है। वहाँ पे पाँच साल के बाद आपकी सत्ता पलटेगी और आपको इस्तीफा देना पड़ेगा, आप पुनः निर्वाचित होके आते हैं तो ठीक है, आप मंत्री पद पे रहेंगे, अदरवाइज नहीं रहेंगे। और यहाँ पे मंत्रियों के पास पावर तो होती है बट इतनी ज़्यादा पावर नहीं होती है कि आ, मतलब जो वो कहें वही मान्य हो, ठीक है। तो इसमें क्या बताया जा रहा है कि ज़रा आप सोचिए, दैट मीन्स थोड़ा सा आप इमेजिन कीजिए कि आप उस देश के बारे में क्या कहेंगे जहां कुछ लोगों के लिए सरकार में मंत्री का पद स्थायी रूप से, जो भी वहाँ के मिनिस्टर होंगे उनका जो पद हो वो स्थायी रूप से, ठीक है, यानी कि परमानेंटली हो, ये अस्थायी वाला नहीं कि पाँच साल बाद हट जाएंगे, ऐसा नहीं, स्थायी रूप से हो। और जिन्हें क्या हो कि पूरे संसद द्वारा लिए गए फैसले को रोकने का भी अधिकार हो, ठीक है। संसद में आपको पता है कि लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति आते हैं, तो इनके द्वारा जो भी फैसले लिए जाते हैं उनको रोकने का भी अधिकार किसको हो, एक मंत्री को हो, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस है। अब इसका यदि हम बात करें कि यदि हम ऐसे देश में रहते हैं वहाँ की कंडीशन क्या होगी और हम पर क्या प्रभाव पड़ेगा, या कि हम बात करें फिर आप उस संसद के बारे में क्या कहेंगे जहां वे सिर्फ पाँच फीसदी सदस्य ही बहुमत की राय, यानी कि फाइव फीसदी, ठीक है, फाइव परसेंट यहाँ पे याद रखिएगा आप, तो पाँच फीसदी बहुमत की राय को पलट देने या रोक देने में सक्षम हो, यानी कि पाँच फीसदी यदि फाइव परसेंट लोग ही कह देते हैं कि ये काम गलत है तो गलत है काम, ठीक है, यानी कि पाँच परसेंट लोगों का भी बहुमत है तो वहाँ पे उस काम को रोक दिया जाएगा, या कि जो भी हो रहा है या वो चाहते हैं पाँच परसेंट लोग कि ये काम हो तो फिर हो जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चंस है, क्या आप इनको लोकतांत्रिक कहेंगे? अब जब ऐसी कंडीशंस बनती है कि जहाँ सिर्फ फाइव परसेंट लोग ही अपना मेजोरिटी दिखा के उनके द्वारा ही कुछ, मतलब फाइव परसेंट लोगों को जो बहुमत प्राप्त, यानी उनको इतनी शक्तियाँ प्राप्त है कि वो ऐसा कर सकते हैं, राइट। और वहाँ पे हमने देखा कि किसी देश के एक मंत्री को ही इतना अधिकार है कि वो क्या कर सकता है, संसद के कोई भी नियम कानून को जो भी बनाए जाते हैं उनको रोक सकता है और उसके खिलाफ कोई भी नहीं जा सकता, ठीक है। तो अब ये दोनों क्वेश्चंस है, यहाँ पे इसको जब हम दोनों को ही पढ़ते हैं तो आपको क्या समझ में आ रहा है कि इसको हम किस एंगल से लोकतांत्रिक सरकार कह सकते हैं, क्योंकि लोकतांत्रिक सरकार की डिफिनेशन आपको आई होप कि बिल्कुल रट गई होगी, ठीक है, कि यहाँ पे जनता का जनता के लिए जनता के द्वारा, यानी कि हर एक काम जो भी होता है आप अपने देश में ही जो लोकतांत्रिक व्यवस्था है यहाँ पे हमें कोई रोकता है किसी काम के लिए? बिल्कुल नहीं रोकता, कोई ना रोकता ना कोई टोकता है, जो भी मन करे आप कर सकते हो, ठीक है। आप बिल्कुल स्वतंत्र हो किसी से बात करने के लिए, किसी से बोलने के लिए, कहीं भी संगठन स्थापित करने के लिए, कहीं भी अपना जो भी संस्थाएं चल रही हैं उनको स्थापित करने के लिए, जो भी आप चाहते हैं बिल्कुल खुलेआम कर सकते हैं।
ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या बात की जा रही, कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, यानी कुछ प्रतिबंध हैं, तो क्या हम इनको लोकतंत्र कह सकते हैं? तो राष्ट्रीय सरकारों के लोकतांत्रिक होने ना होने के लिए हम जिस सरल कसौटी का प्रयोग करते हैं, अधिकांश वैश्विक संस्थाएँ उस पर खरी नहीं उतरती हैं। ठीक है, हमने पहले भी देखा था कि वहाँ पे जो वीटो पावर प्राप्त थी तो उसमें कहा जा रहा था, यानी कि जो फाइव कंट्रियाँ थी तो जिनको ये वीटो पावर मिली हुई थी, ठीक है, वो जो फाइव कंट्रियाँ जिनको एक आप लोगों के लिए होमवर्क भी है कि मैंने आपको बता भी चुकी हूँ सर, तो वहाँ पे जो फाइव कंट्रियाँ हैं जिनको वीटो पावर मिला हुआ है उनके नेम आपको बताना है। ठीक है, यदि पहले कोशिश करिएगा, यदि आप अच्छे से वीडियो देखे होंगे और उसको अपनी नोट्स में नोट किए होंगे तो आई होप कि वो आपसे इजीली बन जाएगा, और यदि नहीं बनेगा तो ही देखने की कोशिश कीजिएगा, अदरवाइज इतना टफ नहीं था। ठीक है, फाइव कंट्रियाँ ही हैं और आप उन कंट्रियों से बखूबी परिचित भी हैं तो आप बता सकते हैं। तो उनका नाम लिख के ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि कौन-कौन सी, कौन-कौन से देश ऐसे हैं जिसको कि यूनाइटेड नेशंस में वीटो पावर प्राप्त है। ठीक है, तो अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि जो भी अधिकांश वैश्विक संस्थाएँ उस पर खरी नहीं उतरती हैं, यानी कि लोकतंत्र की कसौटी में अधिकांश जो भी वैश्विक संस्थाएँ हैं, यानी जो भी ये ऑर्गेनाइजेशन बनाए गए हैं वो इसमें खरे नहीं उतरते हैं। ठीक है, क्योंकि उसकी जो डिफिनेशन है उसको तो ये लोग कहीं से भी फॉलो नहीं कर रहे हैं, तो फिर हम कैसे कह सकते हैं कि ये एकदम से मतलब एक लोकतांत्रिक व्यवस्था है। देन उसके बाद क्या होता है कि अगर वैश्विक संस्थाएँ लोकतांत्रिक नहीं है, ठीक है, यदि हम मान लें कि जो भी हमारी वैश्विक संस्थाएँ हैं वो लोकतांत्रिक नहीं है, तो क्या वे कम से कम पहले की तुलना में ज़्यादा लो-, लोकतांत्रिक हो रही हैं? यदि अब यहाँ पे क्वेश्चन एक और उठता है, क्वेश्चन के अंदर क्वेश्चन, ठीक है, कि यदि हम पहले देखें कि वहाँ पे फाइव परसेंट लोगों की मेजोरिटी से ही कोई काम हो रहा है या एक मंत्री से ही कोई काम हो रहा है, या कि हम बात करें तो उसको लोकतंत्र नहीं कह सकते, ठीक है, नहीं कह सकते आप। लेकिन नेक्स्ट क्वेश्चन ये उठता है कि अगर वैश्विक संस्थाएँ लोकतंत्र नहीं हैं तो क्या हम ये कह सकते हैं कि कम से कम वो पहले की तुलना में ज़्यादा लोकतांत्रिक हो रही हैं? ठीक है, यदि वो नहीं है, पहले से क्वेश्चन से प्रूफ हो रहा है, तो क्या हम बाद में कह सकते हैं कि वो ज़्यादा मतलब लोकतांत्रिक अब हो रही हैं? ठीक है, उसके बाद आता क्या है कि इस बात के भी कोई बहुत उत्साहवर्धक संकेत नहीं दिखते, यानी कि अभी भी इस बात के हम कह सकें कि लोकतंत्र की ओर अब अग्रसर हो रहा है, तो ऐसा भी कोई हमको उसका प्रमाण नहीं दिखता है कि हम ये बिल्कुल एकदम से सरली कह सके कि हाँ ये लोकतांत्रिक व्यवस्था की ओर काफ़ी अच्छे तरीके से बढ़ रहे हैं। ठीक है, दरअसल होता क्या है कि विभिन्न राष्ट्र तो पहले की तुलना में ज़्यादा लोकतांत्रिक हो रहे हैं, यानी कि हम एक मोटे-मोटे हिसाब पे कह सकते हैं कि जो भी लोकतांत्रिक देश हैं वो क्या कर रहे हैं कि मतलब जो भी देश थे तो वो पहले की तुलना में अब लोकतांत्रिक हो रहे हैं, चाहे वो अलोकतांत्रिक रहे हों, चाहे उनमें सैनिक सत्ता रही हो, तो अब वो धीरे धीरे लोकतांत्रिक व्यवस्था अपना रहे हैं, पर अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के लोकतांत्रिक चरित्र में कमी आती जा रही है। यानी कि जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है उनमें लोकतांत्रिक व्यवस्था में कमी आती जा रही है, यानी कि इंक्रीज होने के बजाय वो डिक्रीज हो रहा, ठीक है। इसकी जो डेमोक्रेसी व्यवस्था है वहाँ पे आ, उसको बढ़ना चाहिए बट बढ़ नहीं रहा, वो और भी घटता जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे ये समझाया जा रहा है कि सीधे तौर पे यदि हम समझे तो हम ये कह सकते हैं कि विश्व के कई सारे ऐसे राष्ट्र हैं जो कि पहले की तुलना में अब ज़्यादा देश आगे बढ़ रहे हैं लोकतांत्रिक व्यवस्था को अपनाने के लिए, ज़्यादा कंट्रियाँ बढ़ रही हैं, राइट। कि पहले कुछ कंट्रियों में लोकतांत्रिक व्यवस्था थी, उसके बाद धीरे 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 करके सारे देश जो है वो लोकतांत्रिक व्यवस्था अपनाने की ओर बढ़ रहे हैं, बट बट जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन बने हुए हैं, ठीक है, जो कि मतलब कई देशों के समूह से बना हुआ है, तो कई राष्ट्रों के समूह से, ठीक है, चाहे वो अब एक सौ बयासी हो चाहे एक सौ तिरानवे देश हो, मतलब कि जो भी विश्व के देश है तो उनसे मिलके संगठन बना हुआ है, ठीक है। तो ये जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है तो इनमें क्या है कि यहाँ पे बिल्कुल इनके जो भी लोकतांत्रिक व्यवस्था है कमी लगातार आती दिख रही है। और यदि हम बात करते हैं कि 20 साल पहले की दुनिया में दो महाशक्तियाँ थीं, ठीक है। यदि हम हिस्ट्री में जाते हैं तो ज़्यादा डीप की हिस्ट्री में नहीं कि एंशिएंट हिस्ट्री में जा रहे हैं या मेडिएवल हिस्ट्री में, बस अपने ये मॉडर्न हिस्ट्री में ही जाएंगे तो यहाँ पे यदि हम बात करते हैं तो 20 साल पहले, ठीक है, यहाँ पे क्या हुआ था कि दुनिया में दो महाशक्तियाँ थी। पूरे विश्व में यदि सबसे ज़्यादा पावर किसी के पास थी तो वो दो ही देश थे। कौन कौन से थे? एक अमेरिका था, दूसरा सोवियत संघ था, ठीक है। सोवियत संघ यानी वर्तमान का जो रसिया है, तो दो ही ऐसे देश थे जहाँ पे महाशक्तियाँ थी और इन दो महाशक्तियों और उनके पीछे रहने वाले देशों के समूहों की प्रतिद्वंदिता और टकराव से इन सभी वैश्विक संगठनों का शक्ति संतुलन, ठीक है, ये जो महाशक्तियां थी तो इन दोनों के प्रतिद्वंदी या टकराव, यानी कि दोनों ही भाई पावरफुल माने जाते थे। तो यदि आप यहाँ पे एग्जांपल समझिए कि यदि आप भी अपने आप को तीस मार खान समझते हैं, ठीक है, और वहाँ पे आपका अगला दोस्त भी अपने आप को क्या समझता है, भैया हम तो इससे भी बढ़ के हैं, तो क्या अपने आप को कोई कम होने देगा? बिल्कुल नहीं, इम्पॉसिबल है ना। तो आप अपने आप को कभी कम मान सकते हैं, यदि आपकी कहीं पे गलती भी है तो भी आप नहीं मान सकते। ये हंड्रेड परसेंट सत्य है कि हम अपनी गलतियां कभी नहीं मान सकते हैं, यानी हमारी यदि कहीं पे कमी भी होती है तो भी, क्योंकि हम पावरफुल वाले हैं, ठीक है। और हमारा जो दोस्त है सामने वाला, उसको भी लगता है भाई हमारे पास क्या कमी, हम भी तो पावरफुल वाले हैं, हम क्यों हार माने। अब ये दोनों में ही, अब जब ऐसे होगा तो वो दोस्त आपका धीरे धीरे दुश्मन बनने लगता है। जाहिर सी बात है कि आप यदि अपना राज्य स्थापित करना चाहते हो, अपना सत्ता स्थापित करना चाहते हो, तो अपने दोस्त को गिराओगे, ठीक है। और यदि वो अपना करना चाहता है आपको गिराएगा, क्योंकि अब झुकने वाले तो कोई नहीं हो, सीधे आप खड़े हो, ठीक है। अब झुकने का नाम ना आप ले रहे हो ना वो ले रहे हैं, क्योंकि आपके अंदर, दोनों के अंदर एटीट्यूड भरा हुआ है कि हमारे पास तो बहुत ज़्यादा पावर है, यानी विश्व के हम ही दो ऐसे देश हैं जो जो कि सब कुछ कर सकते हैं। अब जब ऐसा एटीट्यूड आ जाएगा तो वहाँ पे फिर जब इनको झुकना नहीं है तो फिर इनको लड़ना ज़रूर है, ठीक है। यहाँ पे जो हमारी दोस्ती थी वो धीरे धीरे दुश्मनी में बदल जाती है और एक दिन ऐसा आता है कि हम अच्छे खासे दुश्मन बन जाते हैं, ना तो हमको कुछ मिलता ना तो उनको कुछ मिलता। किसी की ज़्यादा थोड़ा बहुत पावर और ज़्यादा बढ़ गई तो हो सकता है कि उसको कुछ मिल जाए, अदरवाइज युद्ध में हमेशा हानि होती है। अशोक यदि आप पढ़े होंगे अशोका को तो आपको अच्छे तरीके से पता होगा, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि ज़्यादा बेहतर रहा करता था। सोवियत संघ के पतन के बाद अमेरिका दुनिया की एकमात्र महाशक्ति लगता है, ठीक है। यानी कि पहले क्या था कि चलो ठीक है, थोड़ा बहुत सोवियत जो अमेरिका था वो थोड़ा बहुत क्या करता था, झुक जाता था। जाहिर सी बात है कि थोड़ा बहुत यदि हम क्या करते हैं कि हमारे, जैसे मैंने आपके आपका और आपके दोस्त का एग्जाम्पल लिया, तो यहाँ पे थोड़ा बहुत क्या रहता है कि हम उस हिसाब से काम करते हैं कि हमारा प्रतिद्वंदी खड़ा हुआ है, यानी हमारा दुश्मन आगे ना जाने पाए, ठीक है, हम उस हिसाब से वर्क करते हैं। लेकिन जब हम क्या करते हैं कि हम अपने दोस्त को ऑलरेडी हरा चुके होते हैं, उसको पीछे छोड़ चुके होते हैं, यानी यानी वही जो मैंने बताया द्वंद्व की भावना आ जाती है और वही द्वंद्व में युद्ध की स्थिति भी बन जाती है और हम उसको क्या करते हैं, एक समय बाद उसको अच्छी खासी मात दे देते हैं और उसके बाद हम पावरफुल बन जाते हैं। और जब हम पावरफुल बन जाते हैं तो हमारे पावरफुल बनने के बाद भैया हम ही राजा हैं, तुम क्या करोगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या हुआ कि ये अमेरिका जो था, यानी सोवियत संघ की स्थिति थोड़ा कमज़ोर हुई, थोड़ा सोवियत संघ दैट मीन्स कि प्रेजेंट टाइम का जो रसिया है वो थोड़ा यदि वीक होता है तो अमेरिका दुनिया की एकमात्र महाशक्ति बन जाएगी, ठीक है। और ऐसा लगने लगता है कि अमेरिका ही दुनिया की अब एकमात्र महाशक्ति रह गई है। ये अमेरिकी प्रभुत्व अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के कामकाज को प्रभावित करता है। यानी कि अब यहाँ पे क्या हो गया कि भैया हमारे पास ही सब कुछ है, हम ही राजा हैं, जो चाहेंगे सो करेंगे, वीटो पावर तो इनके हाथ में ही थी।
और इंटरनेशनल यूनाइटेड नेशंस का जो भी ये ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया था, तो यहाँ पे अब क्या हुआ कि यानी कि जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन बनाए गए थे, अब इसमें क्या हुआ, अमेरिका शक्तिशाली देश कहलाया, ठीक है। अब यहाँ पे इनके भाव चौथे आसमान पे चढ़ जा रहे थे, ठीक है। और होता क्या है कि जब ये महाशक्ति पूर्ण रूप से बन जाता है अमेरिका, एक अकेला, पहले दो थे, दो में से अब कौन बचता है, बेचारा इकलौता अकेला बचता है अमेरिका। और यहाँ पे क्या होता है कि अमेरिकी जो प्रभुत्व है अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के कामकाज को प्रभावित करता। जैसे अभी हाल फिलहाल में आप देख रहे हो कि जब डब्ल्यू एच ओ को सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी कि डब्ल्यू एच ओ की हेल्प की जाए, ठीक है, तो वहाँ पे अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप जी के द्वारा वहाँ जो फंड दिया जा रहा था उसको उन्होंने बंद कर दिया। बंद क्यों कर दिया कि वो एक अपने अंदर ईगो आ जाता है ना, जैसे हम ही सपोज किसी की हेल्प कर रहे हैं, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में हम हेल्प कर रहे हैं, यानी कि अब ऐसा हो कि आप अपने दोस्त की हेल्प कर रहे हो, ठीक है, अच्छी बात है, आपके दोस्त जो हैं वो अच्छे खासे चल रहे हैं, ठीक है। हो सकता है कभी थोड़ा बहुत यदि मिस्टेक्स हो जाती है और वहाँ पे आप क्या सोचते हो, मतलब आपके अंदर ये एटीट्यूड आ जाता है कि नहीं नहीं बस आ, मेरे मत्थे ये जीरा था और यदि मैंने इसका आ, बंद कर दिया देना, ये क्या होगा, एक समय बाद ठप हो जाएगा, बैठ जाएगा, ठीक है। वही स्थिति हुई डोनाल्ड ट्रंप जी की। उन्होंने जब कोविड नाइन्टीन आया और यहाँ पे अब फायदा किसका उठा रहे हैं, क्योंकि एक अकेली अंतर्राष्ट्रीय महाशक्ति बनी हुई है ये, ठीक है, अमेरिका देश बना हुआ है और इसी का फायदा ये उठा रहे हैं, वीटो पावर इनको मिला हुआ है और इसी का फायदा उठा रहे हैं। अब उन्होंने क्या किया, उनके द्वारा फंड भी ज़्यादा दिया जाता था। हमने देखा भी है कि आ, कुछ कंट्रियां ऐसी हैं जिनके द्वारा करीब छः से सात कंट्रियां ऐसी हैं जो कि काफ़ी मात्रा में जितनी भी हमने ऑर्गेनाइजेशन पढ़े उनको फंड देते हैं, ठीक है, यानी पूरे फंड का फोर्टी परसेंट तो यही लोग देते हैं। तो यहाँ पे अब उनके अंदर ये एटीट्यूड है कि यदि हम नहीं देंगे तो मतलब इनका सब कुछ बंद हो जाएगा, जो भी उन्होंने सोचा उन्होंने डब्ल्यू एच ओ का फंड देना बंद कर दिया। अभी मैं हाल फिलहाल की घटना बता रही हूँ, जब भी आ, हम पढ़ते हैं तो यदि हम करेंट से इंटरलिंक करें तो बेटर होता है, ठीक है, हमको समझ में आती है, हम फ्यूचर का एग्जाम्पल ना लेके वर्तमान का लें और वर्तमान का ही एग्जाम्पल हम यदि अपनी कॉपी में लिखते हैं तो एग्जामिनर भी थोड़ा सा हमसे अट्रैक्टिव होता है, प्रभावित होता है कि बच्चे में कुछ क्वालिटी है, ठीक है। तो यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ का उन्होंने क्या किया, बस मैं ये शक्ति समझा रही हूँ आपको कि जो ये आ, इनके कारण थोड़ा सा इनके जो लिखा हुआ ना कामकाज को प्रभावित करता है, कामकाज को प्रभावित करता है। डब्ल्यू एच ओ भी एक ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है जो कि स्वास्थ्य से रिलेटेड सारा कामकाज संभालता है। तो यहाँ पे उन्होंने उसको बंद कर दिया। बंद करने से आप सोचिए आप कि जो भी व्यवस्थाएं थी वो कहीं ना कहीं चरमराई, ठीक है, जहाँ पे डब्ल्यू एच ओ को सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी कि उसे ज़्यादा से ज़्यादा फंड दिया जाए ताकि वो वैश्विक स्तर पर कोई कदम उठा सके, वहाँ पे आपने ब्लेम लगा के, हाँ हो सकता है कोविड नाइन्टीन अब फैल तो गया, ठीक है, और इसमें कहा जा रहा है कि डब्ल्यू एच ओ को पता था पहले से, डब्ल्यू एच ओ ने बताया नहीं, जबकि डब्ल्यू एच ओ की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि यदि कुछ ऐसे सिम्टम्स दिखते हैं तो वहाँ पे कोविड नाइन्टीन के जो सिम्टम्स थे वो एक महामारी यानी पेंडा पेंडेमिक के रूप में दिख रहे थे, बट उन्होंने ऐसा कुछ किया नहीं। और इसी की वजह से आ, जो डोनाल्ड ट्रंप जी थे उन्होंने क्या कर दिया कि बंद कर दिया, ठीक है, यानी कि अपना जो भी उनकी प्रभुसत्ता प्रभुत्व के कारण ही उन्होंने ऐसा किया। यहाँ पे आप समझ सकते हो क्योंकि पावर वो एक शक्तिशाली देश के राष्ट्रपति हैं माना जाता है, ठीक है, और यही उन्होंने उसका फायदा उठाया। बस यहाँ पे आप इतना समझिए। देन उसके बाद होता क्या है, ये कहने का ऐसा अर्थ नहीं निकालना चाहिए कि वैश्विक लोकतंत्र की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे यदि हम अभी तक जितना पढ़े गंदगी उसकी पढ़े, ठीक है, कि वहाँ पे जो ये लोग हैं इनको जिनको पावर मिली हुई है इनकी वजह से कहीं ना कहीं व्यवस्था गड़बड़ हो रही है। तो लेकिन हम ये नहीं कह सकते, अब यहाँ पे राइटर ने लिखे हैं कि हम ये बिल्कुल नहीं कह सकते हैं, ठीक है, कि लोकतांत्रिक व्यवस्था ही नहीं होनी चाहिए वैश्विक स्तर पर। हाँ ज़रूरत है, या इस दिशा में कोई भी प्रगति नहीं हो रही है, और हाँ बिल्कुल सही है, इस दिशा में प्रगति भी हो रही है। ऐसा नहीं है कि ये संगठन बिल्कुल जीरो बन के बैठे हुए हैं, काम भी कर रहे हैं, बस थोड़ा सा वहाँ पे हमने जो ये अलग से लोकतांत्रिक व्यवस्था की एक परिभाषा होती है, ठीक है, उसको ये फॉलो नहीं कर रहे हैं, अदरवाइज काम ये कर रहे हैं। आई होप कि आप जो मैं कहना चाह रही हूँ वो आप समझ रहे हो कि जो लोकतांत्रिक की डिफिनेशन होती है, आप खुलेआम जो भी करना चाहो कर सकते हो, सबको पावर होती है कि जहाँ अमेरिका को वीटो पावर है, चीन को वीटो पावर है, तो वीटो पावर क्यों भारत को भी दी जाए वीटो पावर, या कि सबकी हटा दी जाए। तो यहाँ भी ये लोकतांत्रिक व्यवस्था कहीं ना कहीं मतलब वो चरितार्थ नहीं हो रहा कि लोकतांत्रिक व्यवस्था है, बट ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ऐसा नहीं कि बिल्कुल काम नहीं कर रहे। आईएमएफ अच्छे तरीके से काम करता है, जो भी फंडिंग वगैरह मिलता है जो इनको जैसे आईएमएफ हो गया, वर्ल्ड बैंक हो गया, इनको जो भी मिलता है, जो भी ऋण वगैरह देने होते हैं, बेहतर तरीके से वर्क करते हैं ये, ठीक है। आपने सुना होगा कि इंडिया को आईएमएफ के द्वारा, वर्ल्ड बैंक के द्वारा इतना दिया गया, और जो भी परियोजनाएँ कभी-कभी होती हैं कि किसी भी स्टेट को भी कि ये परियोजनाएँ मतलब बन रही हैं तो वर्ल्ड बैंक के आ, किसके कर्ज के सहारे से बन रही हैं, ऐसा वैसा कुछ, मतलब आप जब न्यूज़ पढ़ते हो तो वहाँ पे आपको ये सारे टॉपिक पढ़ने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये सारे वर्क करते हैं। डब्ल्यू एच ओ जो ऑर्गेनाइजेशन है वो भी अच्छे तरीके से वर्क करता है, ठीक है। तो वर्क करते हैं ऐसा नहीं है, बट एक लोकतांत्रिक, हम लोग लोकतांत्रिक व्यवस्था पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो आपको ज़्यादा गहराई में नहीं डूब जाना है कि सब बुरा ही बुरा होता है। एक लोकतांत्रिक व्यवस्था के नज़रिए से देखें तो हम बता रहे हैं कि ये कंडीशंस बन सकती हैं, राइट। उसके बाद होता क्या है, या इस दिशा में कोई भी प्रगति नहीं हो रही है। ज़रूरत तो उन लोगों की तरफ से पैदा, यानी कि यदि हम बात करें तो ज़रूरत तो उन लोगों की तरफ से पैदा की जा रही है जो विभिन्न कारणों से आज, यानी कि जो भी विभिन्न कारणों से आज एक दूसरे से ज़्यादा संपर्क में आ रहे हैं। पिछले कुछ वर्षों में विभिन्न देशों के लोग अपनी सरकारें, मतलब जो भी सरकारों की मदद के बिना एक दूसरे से ज़्यादा संपर्क में आए हैं। उन्होंने युद्ध और दुनिया पर कुछ देशों या व्यापारिक कंपनियों के प्रभुत्व के खिलाफ वैश्विक संगठन बनाए हैं। किसी भी देश में लोकतंत्र जिस तरह लोगों के संघर्षों और पहल से मजबूत हुआ है, वैसे ही वैश्विक मामलों में यह पहल भी लोगों के संघर्षों से ही आगे बढ़ रही है। ठीक है, यानी कि वैश्विक मामलों में यदि हम बात करें तो इसमें क्या बताया गया है कि कुछ ऐसे भी देश हैं जिनने क्या किया कि युद्ध, यानी कि युद्ध और दुनिया पर कुछ देशों या व्यापारिक कंपनियों के प्रभुत्व के खिलाफ, जो भी व्यापारिक कंपनियां हैं तो व्यापारिक कंपनियां भी अपना प्रभुत्व, यानी कि कुछ शक्तिशाली कंपनियां होती हैं, दैट मीन्स ज़्यादा उनका वैश्विक लेवल पर जो भी रोजगार है वो चलता है बेहतर तरीके से, तो उनके खिलाफ वैश्विक संगठन बनाए गए हैं। आप जब देखेंगे तो बहुत से ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ठीक है, नेशनल भी हैं और इंटरनेशनल भी हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है। इनका उद्देश्य क्या था, मतलब ये किस लिए बनाए गए थे, ये कब स्थापित किए गए थे, इनका मुख्यालय कहाँ पे है, वर्तमान समय में इनके अध्यक्ष कौन है। तो ये क्वेश्चंस कुछ ऐसे हमारे जो होते हैं इम्पोर्टेंट होते हैं। और ऐसा नहीं कि हमारे नेशनल में कोई भी ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, नेशनल में भी है और इंटरनेशनल में भी है। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय ऑर्गेनाइजेशन की बात तो हम कर ही रहे हैं, बट हमारे राष्ट्रीय कुछ संगठन भी हैं, उनके बारे में भी आपको जानकारी रखना बहुत महत्वपूर्ण है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जैसे जो भी हमारे एक्ट हैं हर एक से अलग अलग, ठीक है, हम अलग अलग कर लेते हैं तो बेहतर होता है हमें जानने में, समझने में और याद करने में कि महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए। उसी तरह हम यदि नेशनल और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की भी एक छोटी सी नोट्स बना लें, बहुत बड़ा नहीं, बस इतना ही कि ये आ, कब इस्टेब्लिश हुआ था, इसका इसका मुख्यालय कहाँ पे है, आ, इसके वर्तमान समय में, ठीक है, हेड बदलते रहते हैं बट आपको याद करना जरूरी होता है। देन उसके बाद आप ये भी कि इसका मेन उद्देश्य क्या था, ठीक है, तो ये कुछ चीज़ें होती है, दो तीन चीज़ें बस उनके बारे में हमको करना है बस। ज़्यादा यार मोह माया बिल्कुल मत करना। यदि आप मेरी बात मानो तो मैं तो यही बताऊंगी, पढ़ने को आपको बहुत कुछ मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा ये मोह माया की दुनिया से दूर रहना पड़ेगा। यदि मैंने इतना बताया, आप क्वेश्चन पेपर उठा के देखिए, आपकी सारी मोह माया दूर हो जाएगी। ठीक है कि अ, नहीं यार, अ, मतलब कि वर्ल्ड बैंक के बारे में इतना सब कुछ लिखा हुआ है एकदम से विस्तार से, तो प्रीलिम्स के लिए हमको फैक्ट की ज़रूरत होती है, सो उससे इम्पॉर्टेंट है। हालांकि मेंस में भी इसका टॉपिक है, हम विस्तार से भी पढ़ेंगे, बट यदि अभी एक हम क्या करते हैं कि यदि हमने अपनी नोट्स बनाई, पूरा उसको डिटेल लिख लिया, क्या आपको लगता है कि हम रिवाइज कर पाएंगे? मिनिमम हमारे सारे सब्जेक्ट की मिला के चालीस पचास पेज की नोट्स होनी, सारे सब्जेक्टों की मिला के, वो भी मेंस के लिए मैं बता रही हूँ कि मतलब इतनी नोट्स होनी चाहिए। यानी एक रफ आप लो, उसमें एक जो भी आपकी नोट्स बुक हो उसमें आप लो, उसको आप भर लो बस। उतने से ज़्यादा यदि आप पढ़ते हो ना तो कुछ मतलब नहीं निकलता, हम रिवीजन ही नहीं कर पाएंगे तो क्या मतलब लिखने के इतना सारा सब कुछ। ठीक है, हाँ अपनी तसल्ली के लिए आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, बट आपको जो भी नोट्स में लिखना है थोड़ी एकदम से शॉर्ट नोट्स लिखनी है। ठीक है, उस हिसाब से आप करते हो, आपका सारा जितना भी सिलेबस है बेहतर तरीके से कंप्लीट भी होगा और अच्छे तरीके से आपको समझ में भी आएगा। मैं नहीं कहती आप पढ़ो मत, बिल्कुल आप पढ़िए, शौक से पढ़िए, बट जो एग्जाम की डिमांड नहीं उस पर टाइम वेस्ट मत करिए, बस मैं ये कह रही हूँ। इसलिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पे और सिलेबस पे कमांड अपनी बना के ही पढ़िएगा, तभी कुछ भला हो सकता है। ठीक है, अब उसके बाद हम यहाँ पे आते हैं अपने, तो किसी भी देश में लोकतंत्र जिस मतलब कि लोकतंत्र जिस तरह लोगों के संघर्षों और पहल से मजबूत हुआ है, यानी कि लोगों के संघर्षों, कोई भी देश ऐसा है जहाँ आसानी से लोकतांत्रिक व्यवस्था स्थापित नहीं हुई है, ये आपको अच्छे तरीके से पता है। सिक्स से नाइन्थ में हम आ गए हैं, यानी कि सिक्स क्लास से नाइन्थ क्लास तक पढ़ चुके हैं, और आई होप कि आप अच्छे से समझ गए होंगे कि कहीं भी कोई भी यदि हमको हमारे सुख के लिए अधिकार मिलता है तो वो आसानी से हमको नहीं मिला है, चाहे वो लोकतांत्रिक व्यवस्था हो, चाहे महिलाओं का अधिकार हो, चाहे बच्चों का अधिकार हो, चाहे गरीबों का अधिकार हो, चाहे आदिवासियों का अधिकार हो, वो हमको आसानी से नहीं मिला, संघर्ष करने पड़े हैं और तब जाके हमको ये सारे राइट्स मिले हैं। ठीक है, तो इसमें वही बताया जा रहा है कि जैसे सभी देशों में संघर्षों के बाद मजबूत हुआ है, वैसे ही वैश्विक मामलों में यह पहल भी लोगों के संघर्षों से ही आगे बढ़ी है। यानी कि वैश्विक मामलों में बात करें तो जब उन्होंने संघर्ष किया तभी ये जो है आगे बढ़ा है। अब उसके बाद हम आते हैं यहाँ पे, यदि हम बात करें तो इसको देखते हैं बाहरी समर्थन का सवाल।
ठीक है, अब बाहरी समर्थन के सवाल के बारे में थोड़ा सा यदि हम बात करें तो पृष्ठ नाइनटीन टू ट्वेंटी पर दिए गए हैं और दोनों कार्टूनों को, यानी कि कार्टून दिए गए हैं, वहाँ पे भी हम लोगों ने उसको देखा नहीं है। तो इसमें बताया जा रहा है कि गौर से देखिए, ये कार्टून वैश्विक लोकतंत्र के बारे में एक मौलिक सवाल उठाते हैं। ठीक है, हाल में दुनिया के ताकतवर देशों, इसको थोड़ा अच्छे से समझिएगा, दुनिया के जितने भी ताकतवर देशों, खास तौर से अमेरिका ने देश दुनिया में लोकतंत्र को बढ़ाने का जिम्मा खुद संभाल लिया है। उनका कहना है कि सिर्फ लोकतांत्रिक मूल्यों के प्रचार से काम नहीं चलेगा, लोकतांत्रिक देशों को उन देशों में लोकतंत्र स्थापित करने के लिए सीधे मतलब सीधी दखल देनी चाहिए जहां लोकतंत्र नहीं है। यानी कि लोकतांत्रिक, यहाँ पे इन्होंने क्या कहा कि प्रचार से काम नहीं चला। सपोज हमारे कंट्री में लोकतांत्रिक व्यवस्था है, पाकिस्तान में नहीं, हम काफ़ी अच्छा खासा प्रचार कर रहे हैं, मतलब लोकतांत्रिक व्यवस्था वहाँ पे आपको करनी चाहिए, ऐसे काम नहीं चलता। सीधे तौर से हम दखल दें वहाँ पे कि नहीं करनी चाहिए, नहीं करनी ही है। ठीक है, यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि दखल देना चाहिए जहाँ लोकतांत्रिक व्यवस्था अभी भी नहीं है, उस यानी कि उनको उकसाना चाहिए। ठीक है, कुछ मामलों में तो ताकतवर यानी कि जो भी पावरफुल लोग होते हैं, तो ताकतवर देशों ने गैर लोकतांत्रिक देशों पर सशस्त्र हमला भी किया। अब लो यहाँ पे आ, कुछ मामलों में तो क्या होता है कि मतलब आ, जो ताकतवर राष्ट्र है वो जो गैर लोकतांत्रिक राष्ट्र है, जो थोड़ा अब सब जाहिर सी बात है जो गैर लोकतांत्रिक देश होंगे कहीं ना कहीं उनमें एकता की बहुत ज़्यादा कमी होती है। ठीक है, जब एकता की कमी होती है तो बाहरी कोई भी हमला हम पे करेगा और हम इजीली उनके कस्टडी में आ जाते हैं और वो अपना साम्राज्य मिला भी लेते हैं। ठीक है, और वही होता भी है। तो यहाँ पे क्या होता है कि गौर गैर लोकतांत्रिक देशों पर सशस्त्र हमला भी किया है। सुस्मिता यही बता रही थी, आइए देखें कि इराक में क्या हुआ। ठीक है, इराक पश्चिमी एशिया का एक देश है, यानी कि जो हम लोग वहाँ पे डिस्कस डिबेट की बात कर रहे थे, पढ़ रहे थे सुस्मिता राकेश वगैरह की और फरीदा की, उसमें सुस्मिता जो है वो थोड़ा सा उल्टे चल रही थी, कहीं ना कहीं उसने भी सुन रखा था उल्टे, इसलिए वो चल रही थी। ठीक है, तो इसमें क्या बात की गई कि उसने जो कहा था कि इराक पश्चिमी एशिया का एक देश है। आप मैप में अभी देखिए, इराक जो है वो पश्चिमी एशिया की एक कंट्री है। ठीक है, ये हमारा एशिया होगा, यहाँ पे पश्चिमी एशिया का ये एक देश है। और इसमें यदि हम बात करते हैं तो 1932 में यह ब्रिटिश गुलामी से आज़ाद होता है। ठीक है, 1932 में क्या होता है कि ब्रिटिश गुलामी से आज़ाद होता है। ऐसा नहीं है कि ब्रिटिश सिर्फ हम पे ही राज्य कर रहे थे। हिस्ट्री भी आप पढ़े होंगे, बिल्कुल बखूबी बहुत अच्छे तरीके से आपको पता होगा कि ब्रिटिशर्स की क्या नीति थी। ये जितने भी यूरोपीय थे, ठीक है भैया, इनका दिमाग बहुत मतलब एक्स्ट्रा चलता था। जब हम सोते थे ये दस कदम पहले जग के चल चुके होते थे। और बिल्कुल सही बात है, ठीक है कि जब पूरा, पूरी दुनिया सो रही थी तो ये दस कदम क्या सौ कदम भी आगे निकल चुके थे, यानी पूरी दुनिया में राज इन्होंने कर लिया था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि 1932 में ये ब्रिटिशर से आज़ाद होता है। उसके बाद क्या होता है कि तीन दशक बाद यहाँ फौज ने कई सरकारों का तख्ता पलटा। उन्नीस सौ अड़सठ से यहाँ अरब सोशलिस्ट बाथ पार्टी, ठीक है, यानी कि अरबी शब्द बाथ का मतलब क्या होता है, पुनर्जागरण। ये जो बात है, नहाने के बाद आप अच्छे खासे शुद्ध हो जाते हो, पुनर्जागरण, ठीक है। तो यानी कि बात सोशलिस्ट बाथ पार्टी यानी कि क्या है, पुनर्जागरण का शासन था। बाथ पार्टी ने मतलब बाथ पार्टी के नेता सद्दाम हुसैन ने उन्नीस सौ अड़सठ में तख्ता पलट में, यानी कि उन्नीस सौ अड़सठ के तख्ता पलट में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और उसी से यह पार्टी सत्ता में आई। इस पार्टी यानी कि ये जो पार्टी है वो सत्ता में आती है और इस पार्टी की सरकार ने पारंपरिक इस्लामिक कानूनों को हटाया और औरतों को अनेक ऐसे अधिकार दिए जो अन्य पश्चिम एशियाई देशों में कहीं नहीं दिए गए थे, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने औरतों को भी ऐसे अधिकार दिए जो कि कोई भी पश्चिमी देश में ऐसे अधिकार नहीं दिए थे। और उसके बाद हम बात करें तो उन्नीस सौ उन्यासी यानी कि 1979 में राष्ट्रपति बनने के बाद से सद्दाम हुसैन ने अपनी तानाशाही चलाई और अपने शासन का विरोध करने वालों का सख्ती से दमन कर दिया। यानी कि इन्होंने जो महिलाओं के लिए बेहतर किया था वहाँ पे अब इन्होंने क्या किया कि जैसे ये राष्ट्रपति बनते हैं भैया इनके पास भी पावर आ गई, ठीक है। अब इनके पास भी जब पावर आ जाती है तो आप समझ सकते हो कि कितना एटीट्यूड आता है हमारे अंदर। हमसे ना आ, यदि आप अपने से ही घट, घटना घटा लीजिए कि यदि आप क्लास में हो, सपोज दैट गलती से भी, ठीक है, गलती से भी, मैंने कहती कि आपने मेहनत की आ गए, गलती से भी आपके थोड़ा सा एक नंबर ज़्यादा आ गए ना आपके फ्रेंड से, हम जीने नहीं देते उसको, यार कैसे तू पढ़ता है, मेरे तो इतने ज़्यादा नंबर आ रहे हैं। और मतलब इतना ज़्यादा एटीट्यूड आ जाता भैया हम तो टॉपर हैं, मतलब हमारे इतने परसेंट आ रहे हैं, इतने नंबर आ रहे हैं और यहाँ पे गलती से ही आ गए हैं, ठीक है। ऐसा मत समझिए कि आपने मेहनत की तो आ गए हैं, क्योंकि हमेशा वही टॉप करता था, इस बार हमने कर दिया और हमने कर दिया तो भैया हम तो राजा हैं, तुम्हारा तख्ता पलट, तुम साइड हटो, ठीक है। यानी कि कुछ ऐसा एटीट्यूड आता है और ऐसा एटीट्यूड आता है ना कि थोड़ा आप थोड़ा इंटरेस्टिंग कहानी यहाँ पे सुनिएगा कि हमारे अंदर फिर ऐसा वाला एटीट्यूड आता है कि हम तो किताब जड़ से नहीं उठाते हैं कि भैया चलो हमारे देश से ज़्यादा नंबर आए, अब पढ़ के क्या करना है। और जब पढ़ के क्या करना है, हमारा दोस्त जो उसके कम नंबर आए वो तो भैया अब थोड़ा आपसे भी दबा कुचला है, पढ़ेगा ही और हमेशा से वो टॉपर रहा है तो वो तो पढ़ेगा ही, लेकिन हम, हमारा तो गलती से आया है। अब हम क्या करेंगे कि चलो हो गया, आराम से सोते हैं, हमारे नंबर तो अच्छे आ ही गए इस बार, आगे का देखेंगे। और आगे का क्या होता है कि हम पास भी नहीं होते हैं, ठीक है, यानी कि किसी तरह सेकंड या थर्ड डिवीज़न आ गए और बस हमारी जो हेकड़ी थी सारी निकल जाती है। वही हालत होती है, बस मेरा समझाने का मतलब यहाँ पे था, वही हालत इन देशों की भी होती है। जैसे हमने एक और देश देखा था पहले ही स्टार्टिंग में ही कि वो काफ़ी मतलब इतना बना हुआ था ना, शक्तिशाली बना हुआ था, जो कि लोकतांत्रिक व्यवस्था पहले अमेरिका में थी, तो उनको जब गिरा के बनता है वहाँ पे वो सोचता है जनमत संग्रह करा लेता है भैया कि चलो अब जनता तो हमारे बस में ही होगी, अब जिसका तुम खून चूसोगे वो जनता कहाँ से तुम्हारे बस में होगी। और जनता तो वेट कर रही थी कि कब ऐसा दिन आए, और जब ऐसा दिन आता है जनता ने सीधे पटाख से पलट दिया उसे, एक मिनट नहीं लगा उसको तख्त मतलब उसकी सत्ता से गिराने में। अब आप सोचिए यही होता है, मतलब जब हमारे अंदर ओवर कॉन्फिडेंस आता है, ज़्यादा एटीट्यूड आ जाता है, तो यही होता है। अब इनके साथ भी कुछ ऐसा ही होने वाला, आगे देखते हैं क्या होता है इनके साथ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, इन्होंने राष्ट्रपति जब पहले ये सत्ता में आते अपनी मतलब दबदबा स्थापित करते हैं, बिल्कुल सही, अच्छा काम थोड़ा बहुत करना पड़ता है, ठीक है। महिलाओं के लिए बेहतर स्थिति बनाई इन्होंने, जो कि पहले कभी किसी ने नहीं किया था, ठीक है। अब होता क्या है कि उन्नीस सौ उन्यासी, सेवनटीन, नाइनटीन सेवेंटी नाइन में राष्ट्रपति बनने के बाद सद्दाम हुसैन ने अपना तानाशाही चलाना शुरू कर दिया। जो भी इनके खिलाफ जाता उनको मरवा दिया जाता था, ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ कि और अपने शासन का विरोध करने वालों को सख्ती से दमन कर दिया। अपने यानी कि अपने अनेक राजनीतिक विरोधियों की हत्या और जाति अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों का नरसंहार करने के लिए भी वे कुख्यात हुए। उसके बाद हम बात करें तो अमेरिका और ब्रिटेन आदि उसके सहयोगी देशों के ने आरोप लगाया कि इराक के पास गुप्त परमाणु हथियार और जनसंहार के हथियार हैं, ठीक है। यानी कि अमेरिका, अभी भी अमेरिका का इराक का कुछ मतलब ज़्यादा अच्छा संबंध नहीं रहता, ठीक है। तो अमेरिका और ब्रिटेन ने क्या किया कि उसके सहयोगी देश थे, सहयोगी देश होने के बावजूद भी इन्होंने उस पर क्या आरोप लगाया कि यहाँ पे परमाणु हथियार बनते हैं, जन, जो कि क्या होता है और जनसंहार के हथियार बनते हैं और इससे दुनिया को बहुत बड़ा खतरा है, ठीक है। यानी कि चोरी छुपे ये लोग ऐसा बनाते हैं, परमाणु बम वगैरह बनाते हैं, जो कि हमारे दुनिया के लिए बिल्कुल एक परमाणु बम आपको पता है हिरोशिमा और नागासाकी में जो हुआ था, जब इतनी बड़ी घटना घटित हो गई थी दो परमाणु बमों से, तो सब समझिए कि जब ये लोग परमाणु बम निर्मित कर रहे हैं, यदि एक भी कहीं गिरा दिया जाएगा तो आधी दुनिया नष्ट हो जानी है।
ठीक है, तो यहाँ पे ये बता रहे हैं कि मतलब पूरे विश्व के लिए खतरा, यदि एक देश ऐसा कर रहा है, यदि वो बन रहा है, उसका उपयोग किया जाएगा और ये पूरे विश्व के लिए भी खतरा है। लेकिन जब संयुक्त राष्ट्र ने यह जांचने के लिए अपनी विशेषज्ञ टीम इराक भेजी तो उस टीम को ऐसे कोई हथियार नहीं मिले। फिर भी 2003 में यानी कि यूएन जो कि ये सारे काम तो कर ही रही थी, शांति व्यवस्था स्थापित करने के लिए भी उसका काम था, ठीक है। यूएन ने जब किया जा, जांच वगैरह बैठाई तो ऐसा कुछ मिला नहीं। लेकिन क्या होता है कि 2003 में अमेरिका और उसके साथी मतलब कि साथी देशों ने इराक पर हमला किया। अब जब सीधे बात बनी नहीं, आरोप लगाने वगैरह के बाद इन्होंने हमला कर दिया इराक पे, ठीक है। और क्या किया कि उस पर कब्जा कर लिया और सद्दाम हुसैन को सत्ता से हटा दिया। यानी कि जो बहुत फुदक रहे थे उनको क्या किया कि कब्जा कर लेता है और उसको अमेरिका और उसको क्या करता है, उसके सत्ता से हटा देते हैं। अमेरिका ने अपनी पसंद की अंतरिम सरकार बनवा दी। इराक के खिलाफ युद्ध का सीधा सुरक्षा परिषद ने भी मंजूरी नहीं दी थी। संयुक्त राष्ट्र महासचिव कोफी, उस टाइम पे कोफी अन्नान ने कहा कि इराक के खिलाफ अमेरिकी युद्ध गैरकानूनी है। यानी कि इराक के खिलाफ जो अमेरिका के द्वारा युद्ध किया गया वो क्या है, एक गैर कानूनी युद्ध है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि इराक का उदाहरण कई मूलभूत प्रश्न उठाता है जिन पर हमें सोचने की ज़रूरत है। अब वो कौन-कौन से क्वेश्चन है जो सुस्मिता ने कहा था कि मतलब ऐसा जो भी अलोकतांत्रिक है वहाँ पे लड़ाई झगड़े होते रहते, कोई दूसरा देश जाके वहाँ पे सत्ता स्थापित कर लेता है, ऐसा क्यों होता है? तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि एक गैर कानूनी कानूनी तरीके से यानी कि इलीगल तरीके से उसने क्या किया, वहाँ पे अधिकार कर लेता है, ठीक है। तो ये इराक की घटना आप याद रखिएगा। उसके बाद आता है कि यहाँ पे ये इससे ये जो घटना हुई कई सारे क्वेश्चंस भी उठते हैं। क्या क्या है, क्या यह लोकतंत्र को बढ़ावा देने का सही तरीका है? क्या किसी देश में लोकतंत्र की स्थापना करने के लिए किसी लोकतांत्रिक देशों को उस देश पर हमला करना चाहिए? यानी कि अमेरिका एक लोकतांत्रिक देश है, इराक में एक तानाशाही व्यवस्था चलने लगी थी। 1968 से इराक में क्या हुआ कि यानी 1968 में तो ठीक है उन्होंने अपनी सत्ता वगैरह बना बनाया। 1979 में जो मेन नाटक शुरू होता है 1979 में ही इराक में शुरू होता है, ठीक है, जब वो राष्ट्रपति महोदय बनते हैं। और राष्ट्रपति महोदय बनने के बाद तो फिर पूछिए मत, जो मैंने अभी आपको बताया वही वाली पावर आती है। और उसके बाद क्या हुआ कि ऐसा कुछ होने लगता था। अब यहाँ पे ये क्वेश्चंस क्या उठ रहा है कि क्या जो अभी हमने पढ़ा था ना कि यदि एक लोकतांत्रिक व्यवस्था, एक लोकतांत्रिक देश है, दूसरे यदि अलोकतांत्रिक देश है तो वहाँ पे क्या करें, शक्ति से उसको लोकतंत्र बनाने के लिए कार्रवाई करें। तो इसमें क्या किया, अमेरिका हमला करता है। यानी कि क्या एक लोकतंत्र बढ़ावा देने के लिए दूसरे देश पर, एक लोकतांत्रिक देश को दूसरे देश पर हमला करना जरूरी है, ठीक है, या कि हमला करना चाहिए। दूसरा, क्या बाहरी सहायता हर मामले में मददगार साबित होती है? यानी कि क्या बाहरी सहायता हर मामले में मददगार ज़रूरी होती है, यानी कि जो भी होती है मतलब कि मददगार साबित होती है, या वह केवल तभी कारगर होती है जब किसी देश के लोग अपने यहाँ के समाज को लोकतांत्रिक बनाने के संघर्ष में लगे हों। यानी कि यहाँ पे क्या बात की जा रही है, क्या बाहरी सहायता हर मामले में मददगार साबित होती है? ठीक है, बाहरी सहायता और या वह केवल तभी कारगर होती है जब किसी देश के लोग अपने यहाँ के समाज को लोकतांत्रिक बनाने के संघर्ष में लगे हों। ठीक है, ये सारे क्वेश्चंस आप अपने माइंड में भी सोच सकते हैं और किसी देश दुनिया में मत जाइए, अपने आप में ही सोचिए कि क्या बाहर वाली हमारी सहायता करता है कोई, ठीक है, बाहर वाला कोई हमारी हेल्प कर रहा है। अब यहाँ पे कहीं भी पूरी polity आप अपने से ही समझ सकते हो यार, कोई इतना टफ नहीं है कि कोई बाहर वाला आता है हमारी हेल्प करता है, क्या वो चौबीस चौबीसों घंटा हमारी हेल्प कर सकता है? ठीक है, क्या एनी टाइम वो हमारी हेल्प कर सकता है? और क्या हम उससे एनी टाइम हेल्प ले सकते हैं? बिल्कुल इम्पॉसिबल है यार, कुछ तो हमको अपने से करना पड़ेगा। यदि सपोज हम आपकी हेल्प करना चाहते हैं, हम एक बाहरी हैं, हम आपके यहाँ आते हैं, आपकी हेल्प करना चाहते हैं, ठीक है, आपका वहाँ से हमको कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा, ठीक है, फिर भी हम आपकी हेल्प करना चाहते हैं, यानी कि मैं आपको पढ़ाना चाहती हूँ, आप पढ़ना नहीं चाहते, मैं फिर भी पढ़ा रही हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे होता क्या है कि और यहाँ पे पढ़ा तो रही हूँ मैं, ठीक है, लेकिन अब आप जब आपका इंटरेस्ट जग जाता है तो मैंने पढ़ाना बंद कर दिया, तो क्या आपकी हिम्मत है कि आप हमसे बोल पाओगे कि आप पढ़ाओ? क्योंकि आपने तो हमको कुछ दिया नहीं, मैं तो ज़बरदस्ती आपकी हेल्प कर रही थी, ठीक है। कि तो अब वहाँ पे कोई सपोज मैंने तो आपको बोल दिया कि मैं आपको पूरा UPSC तक पहुँचा दूंगी, मैं आपको UPSC तक पहुँचा दूंगी, मैं एक बाहरी हूँ, आप थोड़ा कंसेप्ट को समझिएगा, ठीक है, मैं एक बाहरी हूँ, मैंने आपसे प्रॉमिस किया कि भैया मैं आपको UPSC तक पूरा अच्छे तरीके से जो भी UPSC का सिलेबस है कवर करा दूंगी। अब पहले तो आपका इंटरेस्ट नहीं था, आपका कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा था, धीरे धीरे आपका इंटरेस्ट जगा, मैंने पढ़ाना बंद कर दिया, यानी कि मैंने जो भी आपको हेल्प कर मतलब किया वो सारी बंद कर दी। क्या अब आपकी हिम्मत है इकोनॉमिकली हो या किसी और तरीके से कि अब आप हमको कहेंगे नहीं मैडम आप ऐसा करो? बिल्कुल नहीं कहोगे, क्योंकि यार हम तो उसको कुछ दे नहीं रहे, वो हमको जो दे रहा, ठीक है, वो अपनी मर्जी से दे रहा, कोई हेल्प भी कर रहा है, कब तक करेगा वो?
और वो करेगा उसके, एक तो आप मेरे एहसान के तले दबे रहोगे, ऊपर से आप मुझे कभी नहीं कह सकते हो यार कि मतलब आप ये कर दो वो कर दो, क्यों नहीं कह सकते हो? क्योंकि वो हिम्मत ही नहीं होगी आपके अंदर, ठीक है। इसलिए बाहरी लोग हमारी एनी टाइम हेल्प नहीं कर सकते हैं, ये बात आप अपने दिमाग में बैठा लीजिए। कुछ बच्चे होते हैं ना जिनको मतलब ये बता दीजिए वो बता दीजिए, यार UPSC करना है खुद से करिए। ये ऐसी जर्नी है जहाँ कोई भी हेल्प नहीं करता आपकी, कोई भी थोड़ा सा गाइड कर सकते हैं, थोड़ा सा गाइड कर सकते हैं आपको। अदरवाइज यदि हम चाहें कि पूरी की पूरी हेल्प मिल जाएगी तो यहाँ कोई नहीं है ऐसा। और हेल्प के सहारे ये करना भी नहीं, क्योंकि जो वहाँ पे UPSC का जज करने वाले होते हैं तो वो ऐसे एस्पिरेंट को नहीं लेते जो कि खुद ही दूसरों की हेल्प से चल रहा हो। आपके पास समस्याएँ हैं, समस्याओं का सोल्यूशन ढूंढिए, आप खुद से करिए, ठीक है। एक स्ट्रॉन्ग पर्सन बनिए आप। यदि समस्याएं हैं हम उसका सामना करेंगे और हम खुद से करेंगे, किसी के हम मत्थे नहीं है कि इसने हमको ये दे दिया वो दे दिया हम बस कर लेंगे बस। और इसीलिए किसी दूसरे से हेल्प लेने में मैं तो ये कहूँगी कि टाइम वेस्ट मत करिए कि थोड़ा सा ये बता दिया, थोड़ा सा वो बता दिया, थोड़ा सा वो बता दिया। ज़्यादा है तो टॉपर्स के इंटरव्यू देखिए, वो आपकी काफ़ी हेल्प कर देते हैं, ठीक है। और इकोनॉमिकली वगैरह बहुत ही महान लोग होते हैं जो करते हैं, अदरवाइज कोई नहीं करता। इसलिए आप खुद से अपना जो भी है, जितना भी है, जितना है उस उसमें ढूंढिए। किसी ने बता दिया हमने इतनी लाइब्रेरी तैयार की, हमारे पास भैया नहीं है, आपके पास जितना है, बस एक बात हमेशा आप मेरी याद रखिएगा कि आपके पास जितना है उतने में ढूंढिए कि हम इतने में हम किस तरीके से करें कि हमारा टारगेट कंप्लीट हो जाए, जितना है उतने में, ठीक है। दूसरे का सुन के नहीं, दूसरे का समझ के नहीं, हमारे पास जितना हम उतने में से ढूंढेंगे कि ये चीज़ें हमको करनी चाहिए, ये चीज़ें हमारे पास होनी चाहिए। तो आप अपनी रियल लाइफ से ही घटना घटाओगे ना पूरी, आपको ये जो पूरा हम विश्व और क्या मतलब पूरा यहाँ का अपने देश का तो सही है, पूरे विश्व की भी राजनीति समझ लेंगे यदि हम अपने से घटा रहे हैं तो, ठीक है। अपने लाइफ में ही पूरा उतार लीजिए कैसे ऐसा होता है, क्या हमारी लाइफ में कोई बाहर के हेल्प आएगा, कब तक करेगा। यहाँ पे दोनों बातें ही कही गई हैं, ठीक है, कि मतलब कि मामले में क्या हो सकता है, मददगार साबित हो सकता है, हाँ हो सकता है थोड़ा बहुत, ज़्यादा नहीं, ठीक है। या वह केवल तभी कारगर होती है जब किसी देश में लोग अपने यहाँ के समाज को लोकतांत्रिक बनाने के संघर्ष में लगे हों। बिल्कुल सही है, जब आप UPSC करने में लगे हुए हो, जो मैंने अभी आपको पूरा कंसेप्ट समझाया, आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि यदि आप UPSC करना चाहते हो, ठीक है, आप UPSC करना चाहते हो, मैं पढ़ा रही हूँ वो आपके लिए यूजफुल है, लेकिन आपके भाई UPSC नहीं करना चाहते, मैं पढ़ा रही हूँ, क्या उनके लिए यूजफुल है? उनके लिए मेरी सारी बातें बकवास हैं।
ठीक है, एक भी बातें उनको समझ में नहीं आने वाली, उनके पल्ले नहीं पड़ने वाली, क्योंकि उनको वो ज़रूरत नहीं है। आप संघर्ष में लगे हुए हो, थोड़ा सा मेरी हेल्प मिल गई, वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। लेकिन जो संघर्ष में नहीं लगा है, जो कि कुछ नहीं करना चाहता, मैंने उसको हेल्प करने की कोशिश की, मैं कब तक करूँगी? जरा आप खुद से सोचिए। या कि आप ही किसी को कर रहे हैं तो आप कब तक करेंगे जब आपका सामने वाला बंदा उस के लिए रेडी नहीं है? यानी कि कोई भी देश तभी उस पर बाहरी मदद कर सकता है, कोई भी लोकतांत्रिक कंट्री उस देश के अंदर मदद कर सकती है जबकि उस देश के नागरिक पहले से ही संघर्ष में लगे हुए हों, वो पहले से संघर्ष में लगे हुए हों। हो सकता है कि उनके डायरेक्शन सही नहीं है, बट वो लोकतंत्र के लिए जी जान लगा रहे हैं, उसमें से हमने थोड़ी सी हेल्प कर दी और उनको लोकतांत्रिक व्यवस्था स्थापित हो गई उनके देश में। ठीक है, तो ये दोनों ही क्वेश्चन है, इन दोनों ही क्वेश्चंस का आई होप कि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। देन उसके बाद अब हम आते हैं कि अगर बाहरी दखल, यानी कि बाहरी दखल से किसी देश में लोकतंत्र कायम भी हो जाता है तो क्या वह टिकाऊ होगा? क्या इससे अपने नागरिक का समर्थन प्राप्त होगा? यानी कि जब ऐसी स्थिति नहीं होगी, ठीक है, तो वहाँ पे यदि सपोज क्या हो जाता है कि लोकतांत्रिक व्यवस्था स्थापित हो भी जाती है, तो क्या आपको लगता है कि वहाँ पे एक बेहतर तरीके से सब कुछ हो पाएगा? क्योंकि जनता तो वहाँ से पहले से ही जागी हुई नहीं थी, हमने तो उसको ज़बरदस्ती के चलो मतलब जैसे अमेरिका ने इराक के साथ किया, ज़बरदस्ती उसको कर दिया, ठीक है, उस कंडीशन में कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती है। देन उसके बाद हम बात करें कि कोई बाहरी शक्ति लोकतंत्र कायम कर दे, क्या यह विचार लोकतंत्र की बुनियादी भावना से एकदम उलट नहीं है? यानी कि कोई भी विचार जो अमेरिका ने इराक के साथ किया उसी के बारे में ये क्वेश्चन उठ रहे हैं कि क्या बाहरी शक्ति लोकतंत्र कायम कर दे, क्या यह विचार लोकतंत्र की बुनियादी भावना से एकदम उलट नहीं है, यानी कि एकदम से उल्टे हैं। इस अध्याय में आ, इस अध्याय में सीखी गई बातों की रोशनी इन सवालों पर विचार कीजिए। ठीक है, जो ये सवाल दिए गए हैं इन सवालों में आपको सोचना है और बिल्कुल बाहर नहीं जाना, कहीं देश पे मत जाइए। अब ये जो कार्टून है इनको आप कर लीजिएगा, यहाँ पे दिए गए हैं, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इनको अब बिल्कुल नहीं जाना है, बस इतना समझना है आप अपनी लाइफ से जितने भी क्वेश्चन दिए हुए, यदि ऐसा कुछ होता है तो हम क्या कर सकते हैं, तो सिचुएशन में बिल्कुल दैट्स कॉल पूरे विश्व में यही घटना घट रही थी। ठीक है, तो ये बात आई हो आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। सो आज से हमारा ये जो चैप्टर था फर्स्ट चैप्टर वो कंप्लीट होता है और आई होप कि आपको बेहतर तरीके से समझ में आ गया होगा। और यदि नहीं आया है तो आप बिल्कुल एक से दो बार वीडियो देखिएगा, समझ में आ जाएगा। मैं ये नहीं कह सकती कि वो नहीं आ रहा है तो मैं दोबारा पढ़ाऊँगी, आप दोबारा वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, सो ऑल द बेस्ट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।